नए मुख्षचीव अमरित लाल मीना बहुत सक्रिय हैं संबिदा करमचारियों को लेकर लगातार मैं आपको बता दू कि बिभागी अस्तर से काम तेजी से करवाने के पीछे अगर किसी का बड़ा योगदान है तुओ अमरित लाल मीना जी का है आप लोगों को बता दू कि कुछ दिन पहले भी वो जो है अपर मुख्षचीव थे फिर उनका तवादला हो गया फिर से वो जो है उसी बिभाग में और उसी जो है पदपर आये हैं जिसको लेकर के तमाम वर के संबिदा करमचारियों का बड़ा आस जो है उनसे जग चुका ह लगतार मैं आपको बताना चाहूंगा कि मुखमंत्री नितीश कुमार लगतार विभागी अस्तर पर भी बैठक किये हैं और लगतार जो है तमाम जो निर्देश है अब मैं आपको बता दू कि कैबिनेट के दौरान आप लोगों की बात नहीं हुई थी आप लोगों की चर सरकार के सरकारी विभाग भी अगर अच्छे तरीके से उतना प्रवल तरीके से चल पाता है तो उसमें कहीं न कहीं जो है संबीदा करमचारियों का भी बहुत बड़ा युगदान है ऐसे में संबीदा करमचारियों के साथ सोतेला विभार नहीं होना चाहिए देखिए ये ब्लेम जो है कही न कही संबिदा करमचारियों के संगतनों ने ही सरकार पे लगाई थी कुछ दिन पहले कि सरकार यानि की समान काम करते हैं आपको मैं बता दू कि जो काम आप लोग करते हैं उसी में जो सरकारी विभाग के करमचारी करते हैं तो उनको क्या मिलता है और आप ल आपको जो है contact worker का allowances मिलेगा जिससे आप लोग का गुजर बसेरा जो है बहुत ही अच्छे तरीके से नहीं चल रहा है और जिस परकार से आपको बता दे कि कैविनेट के बाद मुखमंत्री महद है जिस वक्त इस तरह की बैठक किये उसमें उन्होंने बाड फिरितियों को ले करणचारी पता दिकारी उनमसे लेंडीकारी हैं उनसे लगातार हम लोगों की मुलकात होती है आप लोग ने देखा है कि हम उनको आवास पर जाकर भी बाद शित किये हैं और लगत albo को वहाँ से घप होगा ecc रोकाड जाए हो ने करमचारी शोटा भी होगा न तुई आपक बिभागी ही हो जाएगे कि विभाग के जो गुप्त जानकारी होती है ये आट सीघर गुप तरीके से बातचीत होती है उसके बाद यहां से आप Toàn लोग को फूर्फ दिखाने के लिए मैं इनके आपास पर से आप लोगो खबर बता देता हूँ लेकिन ऊइभी इलीगल है अब इलिगल है लेकिन फिर भी आप लोग को तो बिस्वास दिलाना होगा कि कब तक आप लोग जो है ऐसे वैसे भटकते रहेंगे और कब तक आप लोग इधर उधर के नूज देख करके अपने आपको जो है कहीं कहीं मोटिवेट करेंगे और फिर आप लोग को मिलेगा अब ही जो फिलहाल में जो कैबिनेट हुआ है उससे पहले हमने आपको कहा था कि मुखमंत्री मोहदै संबीदा करमचारियों को लेकर के सक्रियता नहीं दिखा रहे हैं उन्होंने सिर्फ जो अपना मोटिव और अपना जो एजंडा बना रखा है वो बार पिरितों के लिए और जो अभी बिहार में जो सिच्वेसान है उसको कहीं कहीं कांट्रोल करने को लेकर के वो बिभागी अस्तर से बैठक और लगातार जो है यह चीज़ कर रहे हैं लेकिन बीते अभी जो कुछ दिन में हुआ है यानि की आपको बता दे के बाद जो बैठक मुखमंत्री सिच्वेसान है अभी हर जगा पर पूरा फलट फैला हुआ है उससे बचाव और उससे उसमें क्या कुछ सुधार क्या कुछ इंप्रोइमेंट और कैसे क्या साहिता पहुंचा सकती है सरकार इसको लेकर के लगातार बिभागी अस्तर से बात करती है और इसी बातचित के हो गई और जिस परकार से सनसादन विभाग ने असपष्ड कर दिया है कि संबीधा करमचारियों को उनका मौलीक अधिकार मिलेगा यह बात जो है लगातार आप लोग भी जानते हैं और आप लोग भी जानते हैं कि लगातार जो कमीटी भी आप लोगों को लेकर के यही जीवन यापन कर सकते हैं इसको लेकर के लगातार जो है उन्होंने अहम जो है बैठक करके इस स्रीजों को निर्देश दिया और ये सरकार को कमिटी ने सिफारिस में एकदम बता दे आपको की 12 से 13 पन्ने की सिफारिस थी उसमें असपस्ट रूप से संविदा अकरमचारियों के मौलिक अधिकार को लेकर के वर्णन किया गया था जिसके बाद आप लोग को भी पता है कि समान परसासन विभाग यानि के जनरल एडमिस्टेशन डिपार्टमेंट के परधान सचीव सभी जिलों के जिला अधिकारियों को उन्होंने पत्र लिखा कि किन जिलों में कितने सम्विदा करमचारी काडरत हैं कोन अपने होम डिस्टिक में काम करते हैं कोन अधर डिस्टिक में काम करते हैं तो अधर डिस्टिक वाले को अलग से भताय मिलेगी क्योंकि आप लोगों को अलग जिले की जो भी उहां की महंगाई होगी उसके हिसाब से आपको मिलेगा उसे सेरकार नास्पष्ट किया है कि जिसपर समीधा करमचारी उस सरकारी करमचारी नहीं है इसलिए उन्होंने कहा है क्योंकि आप लोगे को सिर्फ alert users यह आप नहीं मिलेगा सिर्फ alert आप लोगे को नहीं मिलेगा government की बंकी तमाम चीज़ देगी सरकार ऐसा भी कह रही थी कि grade पे भी देने की बात कही थी कि सम्बिदा करमचारियों के एक वार grade पे मिल जाए उनके account जिसमें वो salary को receive करते हैं उसमें एक बार BDA include हो जाए तो सम्बिदा करमचारियों का जीबन बहुती सरल हो जाएगा और इसी पर सरकार काम भी करना चाह रही है और मैं आपको बता देता हूँ कि बिहार के मानेनिये मुखमंत्री सिरी नितिसकुबार अगर संबीदा करमचारियों का भला नहीं कर सकते हैं अब आप लोग यह सुचते होंगे कि मुखमंत्री मौदा प्रेस ब्रीफिंग के तहट नहीं आते हैं लाइब और हम लोगों को सुचित नहीं करते हैं हम लोगों को जानकारी नहीं देते हैं हम लोगों को सांतोना नहीं देते हैं लोग mootivate नहीं करते हैं, तो ये उनका जो है अपना परिफक्षु है, उनका वो अपना बेक्ष्टु है, वो नहीं आते है, इसका मतलब है कि वो कही नहीं करते हैं, कि हम सिर्फ दिखाबा कर रहे हैं और होता कुछ भी नहीं है, ये भी बात आप लोग के सामने आई होगी और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि बीते कुछ दिनों से लगतार जो है मुखमंत्री मोहदा जिस परकार से आप लोग को लेकर करके काम कर रहे हैं, तमाम जो प्रिंटेड मीडिया के निव चैनल से लेकर के और आप लोग को प्रिंटेड मीडिया के अखवार में भी देखने को मिल रहा होगा, कि आप सम्भिधा करम चारियों को लेकर के यह कने मार ग def잔 घथर किये, और बादली बातली होना जाता है जिसको लेकर के वो सही समय पर मुखमंतरी महदल के पास संमिक्षा के लिए नहीं भेजिए जाती है. अप लोग ही समस्ते होंगे कि मुखमंतरी के पास अगर समिक्षा के लिए नहीं भेजा गया है तो मुखमंतरी महदा उसे कहीं न कहीं जो है फिर कैबिने यह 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 आदि प्रदान सचीव के सनरक्षन में उस पर मोहर लग करके पुराज के पूरे जिले में उसे लागू किया जाएगा और तमाम वरके संबीदा करमचारियों के जीवन जो है सरल बनाने को लेकर के जो है एक कदम आगे की और जो सरकार कर रही है उससे कही ने कहीं उनको निजात मिल पाएगा जो सोतेला बिवार की जो उनपर बिलेम है वो भी उनपर मीट जाएगा तो तमाम जो बातें आपस में सनलगनता रखती है तो संबीदा करमचारियों को यही है कि वेट कीजिए कि कब तक सरकार जो है इस पर बड़े निर्दय लेती है